देखे गाई इस राउंद को हमने कंप्लेट कर लिया है और यहां पर हमारी लाश्ट है देखें यहां पर एक दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे अब देखें यह जो हमने बनाई हुई है इसमें डालकर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे और धागी को हम कट कर लेंगे देखें गाई मैंने धागी को ज्वाइंट कर लिया है ज्वाइंट करने के बाद देखें एक दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे हम उसके बाद देखें एक दो तेन तेन बार धागी को हम लपेटेंगे और उसके बाद देखें इसमें हम डालेंगे एक दो तेन देखें तेन बार में हमने निकाल लिया उसके बाद एक बार में हम निकाल लेंगे जो हमारी दागा बच्ची होई है एक दो तेन चार पाँच पाँच चैन बनाएंगे इसके पाँच दिखे एक दो तीन तीन बर लपेटेंगे और इसी चैन में डाल कर एक दो दखेंगे फिर तीन बर लपेटेंगे और इसी चैन में डाल कर तीन बर में हम निकाल लेंगे देखे इस दागी को हम इसी में रहने देंगे उसके बाद देखे एक दो तीन तीन बर लपेटेंगे देखे आगे वाले चैन में हम डालेंगे एक, दो, तीन तीन बार में हम निकालेंगे एक, दो, तीन दिखेंगे अब हमारे पास डबल कुरूशिया हमने इसका बनाया दो चैन इसका है, दो चैन इसका है और एक यह हमारी जो चैन बनाई हुई है इसको हम एक साथ निकाल लेंगे देखेंगे, एक साथ निकाल लेंगे इसके बाद एक, दो, तीन, चार, पास पास चैन बनाईंगे इसका देखेंगे, एक, दो, तीन बार लपेटेंगे और देखेंगे, इसमें हमने बनाई हुई है फिर इसी में डालेंगे हम एक दो तीन तीन बार में धागी को निकालेंगे एक दो तीन फिर इसी में डालेंगे एक दो तीन देखे और धागी को हम इसी में रहने देंगे एक दो तीन और देखे आगे वाली चैन में हम डालेंगे इसमें एक, दो कि हम तीन बार लपेटेंगे एक, दो, तेन एक, दो तीन बार में हम डागे को निकाल देंगे फिर तीन बार लपेटेंगे इसको एक, दो, तीन अब देखिए, दो इसका और दो इसका ये चैन वाली है इसको हम एक साथ निकाल लेंगे धागे को कि बार देखिए, इस तरीके से हमारी जिग जाग बनके आ जाएगी देखिए, ये दोनों एक साथ आएगी, ये दोनों एक साथ आएगी के बाद एक दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे फिर तेन बर लपेटेंगे या देखिए फिर इसी वाले चैन में हम डालेंगे एक चैन में हम दो बर बनाएंगे देखिए एक दो तेन तीन बर दागे को हम लपेट लेंगे देखिए इसको इसीम रहने देंगे तीन बर धागे को लपेटेंगे फिर आगे वाले चैन में डालेंगे और तीन बर में निकाल लेंगे धागी को देखिए ये जो हमारी धागे आ रही है इसको हम एक ही बर में निकाल लेंगे इसके बर एक दो तीन चार पात चैन बनाएंगे इसके बर देखिए एक दो तीन बर लपेटेंगे और देखिए फिर इसी चैन में हम डालेंगे एक चैन में हम दो बर बनाएंगे और देखिए इस तरीके से हमारी जिग जग बन के आ जाएगे गाईज उमेद करती हूँ आपको समझ में आ रही होगी अगर कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में बता सकती है हम इसी तरीके से इसको बना कर कम्प्लीट करेंगे फूरी रो को देखिए तीन बर चैन को हम लपेटेंगे फिर आगे वाले चैन में हम डालेंगे देखिए देखिए दो इसका है दो इसका है और ये कि ये हमारी चैन वाली है पांच चुको एक साथ हम निकाल लेंगे कि वाद एक दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे फिर तीन बर हम लपेटेंगे और देखिए फिर इसी चैन में डाल कर बना लेंगे देखिए आगे वाले चैन में डालेंगे देखिए वारी चार और एक चैन लेके पांच इसको एक साथ निकाल लेंगे एक तो दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे दिखिए इस तरीके से हमारी जीक चक बनती चली जाएगे चलिए मैं इसको कंप्लीट करने के बाद आपको यहां तक उसके बाद आपको दिखाऊंगे आगे किस तरीके से हम बनाएंगे बहुत प्यारी बनके आईगे आईगे आप जरूर ट्राइ कीजिएगा देखिए गाइज हमने इस राउंड को कंप्लीट कर लिया है देखिए यहां पर मैंने पांच चैन भी ले लिया है पांच चैन बनाने के बाद जिस तरीके से हमने यह बना लिया है इसमें एक राउंड हम और बनाएंगे तो तीन बनत आगे कुल अपेटिंगे वह दागे जो आ रहे हैं तो देखिए इसमें हम डालेंगे इस वाले में जो हमारी चैन आ रही है इसमें डालकर एक साथ हम निकाल लेंगे दो दिछे हिसा तरी के से बन के आ जाएगी और hseद के कर लेगे दिखे अब इस धागय को हम ज्ट करेंगे इस में इस कलर से ही और है कि आधे की यहां पर हम बेच में डालेंगे थागय और इस तरीके से एक, दो, तेन, चार, पांच देखिए पांच चैन बना लिया उसके वासे देखिए एक, दो, तेन, तीन बर दागी को हम लपेटेंगे जिस तरीके से हमने इसको कम्प्लीट किया है इसी तरीके से इस राउंड को भी हम बना लेंगे देखिए फिर इसको हम निकाल लेंगे उसके बाद एक, दो, तेन, चार, पांच, छे हम छे चैन बनाएंगे उसके बाद एक, दो, तेन बर लपेटेंगे दागी को जहां पर हमने दो बनाया उसके बाद से देखिए अब तीन धागे हमारे हैं तो इसको हम एक ही बार में निकाल लेंगे जागे को कट कर लेंगे उसके बार देखिए एक दो तीन बार हम लपेटेंगे और दीखिए ये जो हमारी पैटर बनके आ रही है इसके बीच में हम डालेंगे देखिए उपर वाले चैन में और इस तरीके से पना लेंगे हम देखिए अब इस संधागी को हम एक ही बार में निकाल लेंगे उसकरा देखिए एक दो तेन चार पांच छे चैन बनाएंगे एक दो तीन बर हम लपटेंगे और देखिए फिर इसी चैन में डाल कर बना लेंगे देखिए अब इसको हम निकाल लेंगे खिर देखिए उसके आगे वाली चैन में हम डालेंगे देखिए इसको हम निकाल लेंगे ता हमारी जीग जाग इसी तरीके से फिर एक राउंड और हम बना लेंगे देखिए इस तरीके से बन पर रहेंगे एक, दू, तीन, चर, पांच, छे, छे चैन बनाएंगे तीन बर हम लपेटेंगे और देखिए फिर इसी चैन में डाल कर बना लेंगे तो गाइजी इसको हम इसी तरीके से कंप्लीट करेंगे तो देखिए इस तरीके से बन कर आएगे तो चलिए मैं इस राउंड को भी बना लेती हूं उसके बाद आपको दिखाती हूं देखिए इस राउंड को भी हमने बना लिया है और इसको देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमने बना लिया है और इसको हम देखिए इस वाले में जॉइंट कर देंगे देखिए यह जो हमारी चैन आ रही है इसमें डालेंगे और इस तरीके से जॉइंट कर देंगे इसके बाद दिखिए चैन में डालेंगे दिखिए इस तरीकी से बन कर आ जाएगी ये भी हमारे जिग जग बन कर रेडी हो गई है तो दिखिए अब इसमें एक दो तीन चार पंच छे साथ आठ आठ हम सिंगल क्रोशिया बना लेंगे एक एक चैन देखिए आगे वाले चैन में डालेंगे देखिए इस तरीकी से एक सिंगल क्रोशिया बनाएंगे हम एक दो तीन चार पंच छे साथ आठ देखिए एक एक चैन में डालती हुए इस तरीके से हम सिंगल क्रोशिया बनाकर इस राउंड को बना लेंगे देखिए फिर आगे वाले चैन में डालेंगे और काउंट करती हुए हम आठ सिंगल क्रोशिया बना लेंगे देखिए एक दो तेन चार पंच छे साथ आठ तो देखिए इस तरीके से हमारी बन कर आजाएगी तो चलिए मैं पूरे में आठ डवल क्रोशिया बनाएंगे हाफ यानि सिंगल क्रोशिया हम बनाएंगे और पूरे राउंड में बनाकर बना लेंगे तो चलिए मैं बना लेती हूँ उसके बाद आपको दिखाती हूँ दिखिए इस तरीके से इसकी लुकाएगी देखिए हमने सिंगल क्रोशिया बनाकर बना लिया है पर दिखिए यह देखिए यह जो हमारी चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे और इस तरीके से निकाल लेंगे देखिए हमने सिंगल क्रोशिया बना कर अब इसमें जॉइंट कर लिया है उसके बाद से देखिए यहां पर एक दो तीन तीन चैन बनाएंगे इसके बाद देखिए इसके पास वाली चैन यान जो हमारी पैटरन आ रही है इसके बीच में हम क्रोशिया डालेंगे 2 double crochet बनाएंगे देखिए फिर उसके आगे डालेंगे 2 double crochet बना लेंगे देखिए हमारी 3 double crochet बनकर आ गई हैं और 2 हम इएधर बनाएंगे तो round हुआने के बाद बनाएंगे तो हमारी 5 double crochet बनकर आ जाएगी अब यहाँ पर देखिए एक दू तेन चार पांड शे डबल क्रोशिया बनाएंगे और जो हमारी यह पैटर्न आ रही है यहाँ पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे देखिए इस तरीके से देखिए सिंगल क्रोशिया बनाने के बाद एक दो तेन चार पांच छे चैन बनाएंगे इसके बाद से देखिए आगे वाले यह जो हमारी पैटर्न आ रही है इसकी बीच में हम डालेंगे क्रोशिया डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तेन चैन बनाएंगे इसके बाद देखिए फिर इसी चैन में डालकर डबल क्रोशिया बनाएंगे देखिए इस तरीके से बन कर आ जाएगे एक, दो, तेन, चार, पंच, छे, छे चैन बनाएंगे इसके बाद देखिए आगे वाली जो हमारी कोर्नेर आ रहे है यहाँ पे हम डालेंगे और सिंगल क्रोशिया बना लेंगे उसके बाद से यहाँ पे हमने तेन डबल क्रोशिया बनाई हुई थी दो और बनाएंगे तो पांच हो जाएगे तो इसके बाद यहां पे हम पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो तेन, चार, पांच, छे, छे चैन बना लेंगे उसके बाद से देखिए एक तो हम बीच में बनाएंगे और दो हम इस वाले पैटन में बनाएंगे देखिए एक, दो, तेन, चार, पांच देखिए पांच डबल क्रोशिया बनाएंगे पांच डबल क्रोशिया बनाने के बाद फिर इस ही को हम आगे रिपेट करेंगे जैसे हमने ही बनाया एक, दो, तेन, चार, पांच छे, छे चैन बनाएंगे उसके बाद से दिखिए जो हमारी पैटन आ रही है बीच में डालेंगे सिंगल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे छे चैन बनाएंगे इसके बाद दिखिए यहां पे हम डालेंगे डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन चैन बनाएंगे फिर इसी चैन में डालेंगे दबल क्रोशिया बनाएंगे उसके बाद फिर छे चैन बनाएंगे इसके बाद से दिखिए आगे वाले पैटन में डालकर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे अब इसी को आगे हम पूरा में बना लेंगे गाइज देखिए अब इसके बाद अब ये वाला पैटन बनाएंगे उसके बाद से फिर हम इसको रिपिट करते चले जाएंगे एक दू तेन चार पांच छे छे चैन बनाएंगे और देखिए एक दो दो तेन चर्ट देखिए पांच डवल क्रोशिय बनाने के बाद फिर इसको उसके बाद इसको फिर ये फिर इसके बाद इसको हम दुबारा से रिपिट करते हुए यहाँ तक कम्पलीट करेंगे तो चलिए मैं बनाकर complete कर लेती हूँ, इस round को हम बना लेंगे, देखिए guys हमने इस round को बना लिया है, और यहाँ पर देखिए तीन double crochet हमारी आ रही है, और यहाँ पर देखिए इस तरीके से हमारी pattern भी आ गई है, तो हम 6 chain बनाएंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 बनाने के बाद 2 double crochet हम ब बनाएंगे तो देखिए, इस तरीके से 1, 2, उसके बाद से देखिए इसमें डाल कर हम इस तरीके से निकाल लेंगे, उसके बाद से देखिए दागे को हम ऐसे कर लेंगे, उसके बाद देखिए बीच वाले में हम डालेंगे, और इस तरीके से सिंगल हाप डबल क्रोशिया बना लेंगे उसके बाद दिखिए चैन में डाल कर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे उसके बाद दिखिए एक दो तेन चार पांच छे साथ आठ नो दस दस चैन बनाएंगे उसके बाद से दिखिए हम यहां पर डालेंगे यह जो हमारी यह आ रही है दिखिए पहले साइड वाले चैन में हम डालेंगे कि डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर दिखिए बीच में हम एक दो तीन तीन चैन बनाएंगे एक दो तीन दिखिए बीच में हम तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे और तीन चैन बनाने के बाद दिखिए फिर इसी चैन में डालेंगे एग ुदो तीन दबल क्रोशिया बनाएंगे अदिखिए उपर वाली यह एक चैन आ रही है इसमें हम डालेंगे डबल क्रोशिया बनाएंगे तो देखिए चार इदर चार इदर हमारी डबल क्रोशिया बन करा जाएगे इस तरीके से बन कराएगे देखिए इसको बनाने के बाद हम एक, दो, तेन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नौ, दस हम दस चैन बनाएंगे जिस तरीके से हमने ये वाला चैन बनाया इसी तरीके से और देखिए फाइब डबल करोशिया हमने बनाई हुई है तो बिलकुल हम साइड में डालेंगे और सिंगल करोशिया बनाएंगे फिर उसके आगे वाले चैन में डालकर सिंगल करोशिया बनाएंगे उसके बाद देखिए बीच वाला में इस तरीके से हम धागा लेंगे और एक साथ तीनों को हम निकाल लेंगे उसके बाद से देखिए आगे वाले चैन में डालका सिंडल क्रोशिया बना लेंगे उसके बाद दस चैन बनाएंगे एक, दो, तेन, चार, पंच, छे, साथ, आठ, नौग, दस दस चैन बनाने के बाद देखिए अब यह हमारी जो पैटन आ रही है दिखिए उपर वाले चैन में हम डालेंगे डबल क्रोशिया बनाएंगे इसके पाद बीच में डालकर एक, दो, तीन, तीन डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन बनाने के बाद एक दो तीन चैन बनाएंगे फिर इसी में डालकर एक दो तीन डबल क्रोशिय बनाएंगे उसके बाद दिखिए आगे वाले चैन में डालकर डबल क्रोशिय बना लेंगे उसके बाद फिर हम दस डबल क्रोशिया बनाएंगे एक, दो, तेन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस दस बनाने के बाद देखिए हमारी जो पांच डबल क्रोशिया आ रही है यह में होस्ट वाले उपर यह में डालकर सिंगल प्रोशिया बनाएइंगे फिर सेगंड वाले में जो भी सिंगल प्रोशिया बनाएंगे इसके बाद है दिखिए जो वारी बीच वह बाद है इखिक भुझ- зовут एक होई ज दोषिया बना लए गुझे, उसके बाद से खाया, Jentre-C globalization को हम आगे Willup करेंगे यानि, इस राउं में स्क्टो इसी तरीके से बना लेंगे छूलिए मैं यहां तक बना कर कम्प्लेट करती हूँ यानी बना लेती हो इस राउंड वह उसके बाद आपको दिखाती हूँ उसे इस तरीके से इस राउंडों को पूरा करेंगे हम चले बना लेती हूँ यह हमने इस रो को बना लिया है के बाद से यहां पर दिखें हमने दस चैन बना लिया देखें यहां से हमने बनाना शुरुआ की थी तो यह हमरी यह राउंडों को हमने कम्प्लीट कर लिया उसके बाद से दिखें द क्रोशिया बना लेंगे उसकी वाद से दिखिए यह जो हमारी बीच वाली आ रही है कि इसमें हम डालेंगे इस तरीके से और इस तरीके से तीन दागी को हम निकाल लेंगे इसके वाद से दिखिए आगे वाली जो चैन आ रही है इसमें डालकर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे इसके बाद देखे एक दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ यहाँ पे हमने दस चैन बनाए उसके बाद से अब दूसरे राउंड में हम आठ चैन बनाएंगे आठ चैन बनाने के बाद देखे, यहाँ पे डालेंगे डवल क्रोशिया बनाएंगे उसके बाद से देखे, एक, दो, दो चैन हम स्कीप करेंगे और उसके आगे वाले चैन में डालेंगे, देखे, उपर उपर वाले, बिल्कुल डवल क्रोशिया बनाएंगे बीच में डेखे, डवल क्रोशिया बनाने के बाद दो चैन लेंगे इसके बाद देखे, दो चैन ही स्कीप करेंगे और उसके आगे वाले चैन में डालकर डवल क्रोशिया बनाएंगे देखे, फिर हम बीच में डालेंगे एक, दो, तीन इसके बाद तीन चैन बनाएंगे फिर देखिए इसी बीच में हम डालेंगे एक, दो, तीन तीन चैन बनाएंगे उसके बाद से देखिए इसके ऊपर वाले चैन में डालकर एक, डवल क्रोशिया हम और बनाएंगे उसके बाद एक, दो, दो चैन बनाएंगे उसके बाद देखिए इसके लास्ट वाले चैन में हम डालेंगे डवल क्रोशिया बना लेंगे वन डबल क्रोशिया इस तरीके से बन कर आएगी है उसके बाद एक आठ चैन बनाएंगे एक दो तेन चार पंच छे साथ आठ आठ चैन बनाने के बाद देखिए सिंगल क्रोशिया बनाएंगे इसके बाद से दिखिए यहाँ पर हम डालेंगे तीनों को एक साथ हम निकाल लेंगे इसके बाद दिखिए आगे वाले चैन में डाल कर सिंगल क्रोशिया बना लेंगे यह इस तरह के से बनती जाएगे एक दो तेन चार पंच छे साथ आठ आठ चैन बनाएंगे और देखिए इसके बिल्पल फर्स्ट वाले चैन में डाल कर डाबल क्रोशिया बनाएंगे दो चैन बनाएंगे और देखिए उपर वाले लाइस चैन में डालेंगे डवल क्रोशिया बना लेंगे इसके बाद देखिए बीच में डालेंगे एक दो तेन फिर तीन चैन बनाएंगे और फिर देखिए बीच में हम डालेंगे एक दो तेन अब फिर उपर वाले चैन में डालकर एक डबल क्रोशिय बना लेंगे दो चैन बनाएंगे और देखिए लास्ट वाले चैन में डालेंगे कि दॉप क्रोशिय बना लेंगे डिखिये इस त्रीकी से यह बन कर कर आए गी और इस रू को हमेशी तरीकी से पूरा करेंगे और हम बीच में हम्हुत सिंगल ख्रशिय बनाएंगे और दोनों साथ दो दो चैन में सिंगल क्रोशिया बनाएंगे चलिए आप इस रोगों भी बना लेते हैं देखे हमने इस रोगों भी कम्प्लीट कर लिया अब देखे यहां से आठ चैन बना लेंगे क्योंकि यहां पर हम लोग करेंगे जिके इसको बना लिया है एक दो त्येव चार्ड पांट छे साथ आठ आठ चैन बनाने के बाद देखे जिस तरीके से हम सिंगल क्रोशिया बना रहे हैं इसको हम इसी तरीके से बना कर कम्प्लीट करेंगे देखे डालेंगे एक बार में हम विकाल देंगे अब यहां पर दिखिए एक दो थेन चार्ड पर्ण शेट साथ हम साथ चैन बनाएंगे और दिखिए बिनके फॉस टॉले चैन में डालकर डबल क्रोशिया बनाएंगे और दिखिए यहां बेच में हम डालेंगे एक दो तें चार्ड पाच छें साथ आठ नौव इसके बाद के एक दो थेन चैन बनाएंगे फिर बीच में हम डालेंगे दो तेंग फिर दिखिए उसके पास वाली चैन में चार्ड पाक्स छे शाथ आठ चैन मेंट अब बीच में हम बनाएंगे नोग दस त्रफ चैन दस डवल क्रोशिया बनाएंगे एक तरफ इदर हमारी एक कम रह गए बीच में हम में एक और बना डेंगे तो दस डबल क्रोशिया बनाएं गयां ने इस तरिके से इस राउंड को भी हम इसी तरिके से खंप्क्लीट करेंगे एक गहुत एंड चारस फशी शान इस शयन बनाएंगे उसके बाएं सнес से देखें यहां पर सिंगल क्रोशिया बनाएंगे दो एक बाद देखिए एक दो तेन चाट पांड छे साथ साथ चैन बनाएंगे उसके बाद देखिए एक दो तेन चार पाच छे साथ आत देखिए नो दस देख में हम तेन चैन बनाएंगे उसके बाद देखिए फिर इसे में डाल कर एप दो तेन तेन उसके बाद आगे वाले चैन में डाल कर राओ चार पाच छे साथ आट देखिए बीच में हम बनाएंगे है अग्altro वो है है ऐक लाष्ट ने हैं हैं दाढल दास्ट डावल कोशिया हम बना लेंगे देग safer 我們 को complete करेंगे इसी तरीके से इस और हम बना लेंगे एड़ियों म ilgili दूद्द बीच में तरीके भी बना लिया है अब फॉर्फ राउंड बनाएंगे तो देखें यहां पर हमने दर चैन बनाएं इसके पाइस आठ उसके वाद साथ अभण छे जैन बनाएंगे यह राउंड को हमने कम्पविट कर लिया है दिखें यहां पर एकuu-t plais dh, जो हम ध FREE, व्म में लीड का आगी हैं यहां पर भी तीने ही तो यह हमारी । फूर्थ राउंड आज है इसमें में देखिए एक दो के मिए चार पांच 6 कू अब हम 6 बनाइंगी और देखिए पारस वाली चैन में डालिंगे डबल ऺनीघ कर दालेंगे इसके बाद एक, दू, दू चैन बनाएंगे, एक, दू, दू चैन स्कीप करेंगी और थार्ड वाले चैन में डालकर डवल क्रोशिया बनाएंगे, फिर दू चैन बनाएंगे, एक, दू, देखिए लास्ट वाले चैन में हम डालेंगे, डवल क्रोशिया बना देंगे, देख जून ले इस राउंड को भी हम इसी तरीके से बना लेंगे देहिं तिन पनाने बद एक लोर तीन में बनाएंगे फिर बेच में डाल और तीन डवल कुरूशय बनाएंगे dall किते हैं उसके बाद देखें पास वाली टैन में हम डालेंगे दावल को बनाएंगे उसके बाद एक दो चैन बनाएंगे इसके बाद देखिए एक और दो चैन स्कीप करेंगे और थोड़ वाले चैन में डालकर डवल क्रोशिया बनाएंगे फिर दो चैन बनाएंगे एक दो चैन स्कीप करेंगे ठोड़ वाले में डाल का डवल कोशिया बनाएंगे एक दो चैन बनाएंगे फिर देखें एक और दो इसकीप करेंगे और ठोड़ वाले में डालेंगे डवल कोशिया बना लेंगे तो देखिए अब इस तरीके से ये हमारी अब इसको हम इस तरीके से बना लेंगे और उसकी बार से दिखिए जब फिप्ट राउंड में हम आएंगे तो इसी तरीके से हम डवल क्रोशिया बनाते हुए बना लेंगे सारे में इसके बाद एक, दो, तेन, चार, पांच, छेट, छेट चैन बनाएंगे, इसके बाद से देखी, इसमें डाल कर सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, इसके बाद देखें, यहाँ पर डाल के, इस तरीके से हम एक साथ निकाल लेंगे, इसके बाद सिंगल क्रोशिय बनाएंगे, इसके बाद फिर छेट चैन बनाएंगे, उसके बाद फिर हम इसको रिपिट करेंगे, तो गाइज, इस रो में इसी तरीके हम कम्पलीट करेंगे, तो चलिए मैं complete कर लेती हूँ इस रो को देखे हमने इस round को भी बना लिया है देखिए यहाँ पर एक दो तेन चार हमारी chain बनकर आ गई है अब यह हमारी fifth round है देखिए यहाँ पर एक दो तेन चार हमने बना लिया और यहाँ पर मैंने छे चैन बनाए अब यहाँ से हम पांच चैन बनाएंगे तो देखिए एक दो तेन चार पांच पांच चैन बनाएंगे और देखिए पास वाली चैन में डालेंगे डवल क्रोशिया बनाएंगे उसके पास से देखिए आदे हम डालेंगे चैन में डवल क बनाएंगे, पूसी बाद देखे बीच में हम डालेंगे जेली बनाएंगे, युजा चैन कदम हें बनाएंगे . युजा कि जो हम डालेंगे जेली बनाएं उई है , युजा ख्री में बनाीं होई हैं इसी तरीके से इसको हम बनाती जाएंगे उसके बाद हम एकी चैन में डालती में बना देंगे उसके बिबंस देखिए चैन में हम डालींगे साने तीन डाबल क्रोश्या बनाएँगे निज़िए इस तरीके से हमारे डालती चली जाएगी फिर अम नेक्सटन ग्राउंड आएं गे तो गाइच w तरीके से हमने यह बनाया यहां पर फर्स्ट टाइम डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर दो चैन स्कीप करेंगे फिर वन चैन में डबल क्रोशिया बनाएंगे फिर दो चैन स्कीप करेंगे और थर्ड वाले में डबल क्रोशिया बनाएंगे तो इस राउंड को भी हम इसी तरी में हम 4 chain बनाएंगे तो अब चार चर च्य नहीं बनाकर हम complete करेंगे जब चार आए के बाहित हम 3 2 1 नहीं करेंगे 4 ही जल Monday इसे रो को complete कर लेतीगे इसके बाद में आपको बताँगी यहा पिर हम 3 ज्य बनाएंगे का मी खेए फिर यह की चैन में डालते हुए हम डबल कुरूशिय बना देंगे दिखे अब हम बीच में चैन में डालेंगे डबल कुरूशिय बना देंगे देखे इसी तरीकी से हम बना कर कंप्लीट करेंगे इस रोको भी चैन में पूरी बना देती हूँ इसी को आगे हम रिपिट करेंगे इसके बाद मैं आपको दिखाती है देखे गाइज हमने इस रो को बना कर सारे रो को बना लिया है और इस में देखिए हमने एक, दो, तेन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, चैन हमने बना लिया है देखें 10, 8, 7, 6, 5, 4 उसके बाद से हमने 4-4 chain लिये हैं 4-4-4 यह भी हमारी 4 chain बन कर आएगी तो हमने 8 row बना लिया है और 9th row में बना कर हम इसको पूरा complete कर लेंगे इस row को अब हम बंद कर देंगे बस हम 9 row बनाएंगे तो चलिए हम 9th row हम बना लेती हैं इसमें हमने कुछ भी चेंज नहीं किया देखें इसी तरीके से जिस तरीके से हमने नीचे से स्टार्ट किया उसी तरीके से बनाती हुए चले गए हैं एक row में हमने खली double crochet बना कर complete किया है उसके बाद से 1 double crochet, 2 chain, 1 double crochet बीच में हम 2 chain skip करेंगे तो देखें इसमें भी मैंने इस तरीके से complete किया हुआ है एक double crochet, 2 chain skip करेंगे ठोड़ वाले में डालकर one double crochet फिर दोड़ वाले में डालकर one double crochet बनाकर इस round को इस तरीके से complete कर लिया है तब चलिए हम 9th row बना लेती हैं देखें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 row हमने बना लिया है और यह हमारी 9th row है तो 9th row बनाकर हम बंद कर देंगे और इस तरीके से double crochet बनाकर complete करेंगे हम तो देखें, यहां पर 1, 2, 3, 4, 4 chain बनाएंगे और देखें, पास वाली chain में डालकर double crochet बनाएंगे फिर देखें, उसके आगे जो हमारी chain आ रही है उसमें डालकर double crochet बनाएंगे उसके बाद जो हमने chain बनाई हुई है बीच में डालकर double crochet बनाएंगे इसके बाद से देखें जो हमारी आगे वाली चैन आ रही है इसमें डालकर डबल क्रोशिया बना लेंगे फिर देखिए आगे वाली जो चैन आ रही है इसमें डालेंगे डबल क्रोशिया बनाएंगे इसके बाद ही चैन हम बीच में डालकर बनाएंगे वन डबल क्रोशिया इसके बाद से देखिए यहां तक बनाने के बाद मैं आपको यहां बताऊंगी कि इसको हम क्लोज करेंगे अब इसको किस तरीके से क्लोज करेंगे और इसको हम राउंड हुआने के बाद आके इसको क्लोज करेंगे चलिए पहले इसको हम बना लेते हैं देखिए इसको बना दिया है इसको बनाने के ब चार उसके वासे देखिए हम यहां पर नहीं डारेंगे यहां पर हम सिंगल क्रोशिया बनाती थे आप हम नहीं बनाएंगे इसको हम बंद करेंगे तो देखिए बीच में हम डालेंगे यह जो हमारे पैटर्न आ रही है एक दो तेन देखिए इस तरीके से हम डालेंगे तीनों को हम एक साथ ही निकाल लेंगे इसके बाद एक दो तेन चार चार चैन बनाएंगे इसके बाद देखिए पास वाली चैन में डालकर हम डबल क्रोशिया बनाएंगे अब हम डबल क्रोशिया बनाते जाएंगे इसी तरीके से इस रावंद को हम गुमा लेंगे देखिए इस तरीके से यहाँ पे इसके लूक आ जाएगे यह जो है देखिए अब इस तरीके से हम डबल क्रोशिया बना देंगे एक और चैन के बीच में बनाएंगे अदो साइड साइड में बना देंगे देखिए एक इधर बना दिया हमने फिर एक इधर साइड बना देंगे इसके बद हम बीच में बनाएंगे तो हम इसी तरीके से बनाकर इस रावंद को गुमा लेंगे तो चलिए मैं इस रावंद को पूरी गुमा लेती हूँ देखें। है, तो टीन दागु को एक साथ ही हम सकती हम Cameron । गणारी centr W when weЧ rip only जरी मैं बना लेती हूं देखें हुआज मैंने धागे को पत कर लिया है। उसके बास साथ यह 아 podéis को और शेकि हएंसे वाले तरये और मॉझेह इसी तरीके से इस राउंड को भी हम बनाकर complete कर लेंगे बेहुत सेम तरीका है उसी तरीके से हम बनाएंगे देखे एक यहाँ पर हम चार चैन बनाएंगे एक दू टेन चार चार चैन बनाएंगे और देखे यह जो हमारी बीच वाली पैटर्न आ रही है यहाँ पर दोनों एक साथ हमने निकाली हुई थी तहीं यहाँ पर डालेंगे क्रोशिया देखे यहाँ पर डालेंगे और डवल क्रोशिया बना लेंगे इसके बाद दो चैन बनाएंगे कि देखे इसी चैन में डालेंगे दबल क्रोशिया बनाएंगे तो हम चैन इस धागे को नहीं निकालेंगे इसी में रहने देंगे इसके बाद देखिए आगे वाली जो यह हमारी पैटर्न आ रही है देखिए डोलों तरफ से यहाँ पे इसमें हम डालेंगे और देखिए तीनों को यह एक साथ हम निकालेंगे उसके बाद एक दो चैन बनाएंगे देखिए फिर इसी चैन में डालेंगे और इस चैन को हम निकालेंगे नहीं फिर देखिए आगे वाली चैन में डालकर जो हमारी पैटर्न आ रही है यहाँ पे उस में हम डालेंगे और देखे हैं, तीनों को एक साथ निकाल देंगे जिस तरीके से हमने ये वाली pattern बनाई उस सेम उसी तरीके से बनाएंगे इसको भी और इसके बाड़ से पूरे complete करने को बाद धागी को हम cut कर देंगे उसके बाद से हमारी थालपोस बनकर विंकूर रेडी हो जाएगी उसके बाद फाइनल लोग आपको दिखाऊंगी किस तरीके से बनकर आई हुई है तो देखे इसी तरीके से इस राउंड को भी हम बना लेंगे बीच में हम दो दो चैन बनाएंगे देखे फिर इसी चैन में डालेंगे इस तरीके से पफिर आगे वाली जो हमारी पैटर्न आ रही है इसमें डाल कर थ्री धागू को एक साथ हम निकान देखेंगे इस देखेंगे तो चलिए मैं बना लेती हूँ इसको उसके बाद final लूक आपको दिखाती हूँ इसी तरीके से बनाते हुए यहाँ पर आके और इस वाले chain में हम joint कर लेंगे उसके बाद धागी को cut कर लेंगे जितने सारे हमारे धागी निकले हुए हैं इसको cut करके हम finishing कर लेंगे तो चलिए हमें complete कर लेती हूं उसके बाद आपको दिखाती हूं देखिए इस राउंड को भी बनाकर हमने complete कर लिया है और इस तरीके से इसकी लुक आ रही है जब हमारी बनकर थालकोस बिल्कुल रेडी हो गई है तो देखिए यहां पर इसमें हमने double crochet बना लिया है और दो chain बना लिया है फिर इसी chain में डालकर double crochet बनाएंगे देखिए धाग इसके बाद धागी कौन कॉट कर लेंगे तो दिखिए इस तरीके से हमारी बनकर रेडी हो गई है तो चलिए मैं आपको इस फीफ फाइनल लूप दिखाती हूं अब हमारी थाल पोस बिल्कुल बनकर रेडी हो गई है